तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। जो बच्चे पुलिस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उनने सुना होगा कि अप्रैल एंड में आप लोगों का फिजिकल हो सकता है। बडोनी जी का यही कहना है जो uksssc के सचिव हैं, तो संभव है कि हो जाए, तो आप लोग अपनी फिजिकल वगैरह की भी प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है, उसको आ, मतलब हल्के में मत लेना। आज की जो क्लास है, क्योंकि उत्तराखंड की एक क्लास बताई थी, परीक्षावाणी की नहीं है, ये उत्तराखंड रिवीजन की क्लास है, जो मैं आपको उत्तराखंड इतिहास के महत्वपूर्ण फैक्ट या महत्वपूर्ण रिवीजन वाली एक फोल्डर होगा उसमें चेक करना। ये इस टाइप की क्लासेस आपको क्या है, लिखनी नहीं है, जैसे जो नहीं आता वो तो आप लोग नोट करना, बस इसको लिखना मत, इसको सुने रहना। सुनने से आपको क्या फायदा होगा, आपको अपने बारे में पता चल जाएगा कि आपको कितने क्वेश्चन हिस्ट्री के आते हैं या नहीं आते हैं। दूसरा, जब आपका एग्जाम होने वाला होगा, क्विक रिवीजन के लिए आप इसी को अपनाइएगा, ठीक है, यही फोल्डर रहेगा जो आपका वहाँ पर रिवीजन, और बीच-बीच में रिवीजन क्लास भी आते रहेंगी, क्योंकि मैंने आपसे कहा कि परीक्षावाणी जो है वो कंप्लीट होगी आपकी, उत्तराखंड रिवीजन कंप्लीट कराया जाएगा, साथ ही साथ कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट इसमें भी आपको नए मिल सकते हैं जो पहले मैंने नहीं कराए होंगे, तो वो आपको सब चीज़ें देखना है, ठीक है। इसके बाद कल हम जीएस की क्लास को देखेंगे और आप लोग अपनी मेहनत को कंटिन्यू करना। दो क्लासेस करंट अफेयर की कराई है मैंने, इसके बाद नेक्स्ट क्लास करंट अफेयर की मार्च के आसपास आएगी आपकी, या होली के आसपास कहीं भी आएगी। आपके एग्जाम से पहले, यानी पीसीएस प्रीलिम्स हो या कोई भी हो, उससे पहले आपकी करंट अफेयर को कंप्लीट करा दूंगा। नेशनल इंटरनेशनल उत्तराखंड की करंट अफेयर का जहां तक सवाल है वो मैं बहुत जल्दी वीडियो आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। तो देखिए रिवीजन वाला जो नोट्स आप लोगों ने बनाया होगा, पहले आप लोग बनाते थे रिवीजन क्लास का, तो वहीं आपको ये सब देखने को मिलेगा। इसमें हम देखते हैं, देखिए सबसे पहले बताइए मुझे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय यहाँ कमिश्नर कौन था? हेनरी रैमजे, सबको आता होगा ना। जब अठारह सौ सत्तावन का रेवोल्यूशन हुआ था, एक क्रांति हुई थी, तो कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? हेनरी रैमजे थे। उसी दौरान लोहाघाट चंपावत में बिसुड़ गांव में एक क्रांतिकारी संगठन बना था, उसका नाम था क्रांतिवीर। और क्रांतिवीर नामक क्रांतिकारी संगठन किसने बनाया था? कालू मेहरा ने। और उस कालू मेहरा ने जो, कालू मेहरा जी ने जो क्रांतिकारी संगठन बनाया था, उसमें उनके दो सहयोगी भी थे, जिनको क्या कर दिया गया था, गिरफ्तार करके फांसी पर चढ़ाया गया था। उनके नाम अगर आपसे पूछेगा तो ध्यान रखना, इनके नाम अपने आप में थे, इसके जो मतलब दो अलग अलग नाम थे, वो जो नाम थे वो बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड नाम नहीं है, मतलब एग्जाम के दृष्टि से। तो सिर्फ वहां पे आपको जो नाम याद रखना है, कालू मेहरा जी के क्रांतिकारी संगठन का रखना है। और ये जो है बिसुड़ गांव, बिसुम गांव चंपावत लोहाघाट से संबंधित है, तो क्रांतिकारी संगठन, ठीक है। अब देखिए इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले एक ऐसे पता होना चाहिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कुमाऊं कमिश्नर, कुमाऊं जो मतलब कमिश्नर थे, ठीक है, वो कौन थे? हेनरी रैमजे।
हेनरी रैमजे। तो ब्रिटिश के अगेंस्ट जब यहाँ पर संघर्ष चल रहा था, यानी कुमाऊं और गढ़वाल के इलाकों में, तो इसी दौरान अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान एक क्रांतिवीर नामक संगठन बनाया गया था। आप सभी को पता होगा, इस संगठन के बारे में मैंने पहले भी बताया था। और जो क्रांतिवीर नामक संगठन था ये किसके द्वारा बनाया गया था? कालू मेहरा जी के द्वारा, ठीक है, कालू मेहरा। और इन्हीं कालू मेहरा जी को उत्तराखंड का पहला स्वतंत्रता संग्राम सेनानी होने का क्या है, गौरव प्राप्त है। यानी इनको उत्तराखंड का पहला क्रांतिकारी भी कहते हैं, उत्तराखंड का पहला क्रांतिकारी, ठीक है। का सिर्फ सुनना है, जो नहीं आएगा वही नोट करना। क्रांतिकारी यानी उत्तराखंड का पहला क्रांतिकारी किसको माना जाता है? कालू मेहरा जी को। और इन्होंने एक क्रांतिवीर नामक जो संगठन बनाया था, ये कहाँ बनाया था? विसुंग गांव में, विसुंग गांव में, ठीक है। ये विसुंग गांव में जो चंपावत लोहाघाट में पड़ता है, ये क्रांतिवीर नामक संगठन बनाया था कालू मेहरा जी ने। और इसी संगठन से जुड़े हुए दो अन्य व्यक्ति थे जिनको फांसी की सजा पे लटका दिया गया था और उनका नाम था आनंद सिंह और विशन सिंह, ठीक है। तो कभी अगर क्वेश्चन इस तरीके से पूछता है तब यहां पर आपको ध्यान रखना है, आनंद सिंह और विशन सिंह, इन दो व्यक्तियों का नाम आपको फिर याद रखना है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कालू मेहरा के सहयोगी जिनको फांसी की सजा दी गई थी वो थे आनंद सिंह और विशन सिंह। इनको ब्रिटिश ने पकड़कर क्या दे दिया था? फांसी की सजा अपने आप में दे दी थी। ये आपको ध्यान में रखने वाली बात है, ये आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। इसके बाद जो अगला आता है वो आपको याद रखना है, जो कालू मेहरा जी थे उनको विद्रोह के लिए प्रेरित करने वाला एक अवध का नवाब था, उसका नाम आना चाहिए वाजिद अली शाह, ठीक है। तो पूरा सुनना, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कालू मेहरा जी को प्रेरित करने वाला जो अवध का नवाब था उसका नाम लिखिए वाजिद अली शाह। तो आपको पूरा फैक्ट के रूप में लिखना है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान अवध का नवाब जिसने कालू मेहरा जी को क्रांति के लिए प्रेरित किया था, ठीक है, अवध का नवाब जिसने कालू मेहरा जी को क्रांति के लिए प्रेरित किया, कालू मेहरा जी को क्रांति के लिए क्या किया, प्रेरित किया था, क्रांति हेतु प्रेरित किया था, उनका नाम था वाजिद अली शाह, इनका नाम था वाजिद अली शाह, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है कि अवध का नवाब जिसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कालू मेहरा जी को क्या किया था, प्रेरित किया था, उनका नाम था वाजिद अली शाह। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका एग्जाम के दृष्टि से रह सकता है इस बार, जो भी पुलिस की एग्जाम हो या पटवारी की एग्जाम हो, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद देखना जो सत्रह सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जब विद्रोहियों ने हल्द्वानी वगैरह के इलाके में कब्जा किया, आप लोगों को मैंने पढ़ाया था पूरी डिटेल। उसके बाद 18 तारीख को, 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को ब्रिटिश का एक सेनानायक था, कमांडर था, जिसने उन विद्रोहियों से हल्द्वानी को छुड़ाया था, उसका जो नाम है मैक्सवेल है, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन लिखना है, 17 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जब विद्रोहियों ने हल्द्वानी शहर पर कब्जा या अधिकार किया था, तब ब्रिटिश का नेतृत्व अंग्रेजों ने हल्द्वानी पर पुनः, किस ब्रिटिश के नेतृत्व पर हल्द्वानी पर अंग्रेजों का पुनः कब्जा हुआ। तो क्वेश्चन कैसे लिखना है, ध्यान से सुनना है। देखो, 17 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जब, 17 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जब, पूरा लिखना है, ठीक है, 17 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जब विद्रोहियों द्वारा हल्द्वानी पर कब्जा किया गया, विद्रोहियों मतलब क्रांतिकारियों द्वारा, ठीक है, हल्द्वानी पर जब कब्जा किया गया तब किस ब्रिटिश के नेतृत्व में ब्रिटिश ने हल्द्वानी पर पुनः कब्जा प्राप्त किया था, ठीक है, तब किस ब्रिटिश के नेतृत्व पर, किस ब्रिटिश के नेतृत्व में हल्द्वानी पर पुनः ब्रिटिश कब्जा हुआ था, हल्द्वानी पर पुनः ब्रिटिश कब्जा हुआ था, तो ये है मैक्सवेल। एक दिन बाद यानी अठारह सौ अठारह सितंबर अठारह सौ सत्तावन को इन्होंने क्या कर दिया था, पुनः कब्जा कर दिया था। उनका नाम था मैक्सवेल, ठीक है, इसका नाम क्या है अपने आप में मैक्सवेल है, ध्यान रखना। तो पुनः ब्रिटिश कब्जा जो हुआ था वो मैक्सवेल के नेतृत्व में हुआ था हल्द्वानी में, कब, अठारह सौ सत्तावन अठारह सितंबर को। ये पॉइंट भी आपको क्या रखना है, ध्यान में रखना है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान ब्रिटिश का साथ देकर गढ़वाल की सीमा की रक्षा का आश्वासन देने वाले व्यक्तियों में से दो व्यक्तियों के नाम आता है, जिसमें पदम सिंह और शिवराज सिंह हैं, ठीक है। तो लिखो, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान ब्रिटिश वफादार बने रहे। इसमें सुदर्शन शाह ने भी ध्यान रखना, टिहरी का जो नरेश था सुदर्शन शाह, उसने भी ब्रिटिश का सहयोग किया था, मैंने आपको बहुत डिटेल से पढ़ाया हुआ था, उसने वित्तीय सहायता ब्रिटिश की की थी। साथ ही साथ दो व्यक्ति थे, इनका नाम शिवराज सिंह था, दूसरे का नाम पदम सिंह था, जिसने ब्रिटिश के सीमा यानी गढ़वाल की जो सीमा थी उसकी रक्षा का आश्वासन दिया था क्रांतिकारियों से। तो क्वेश्चन क्या लिखना है आपने, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान ब्रिटिश का साथ देकर गढ़वाल की सीमा की रक्षा का आश्वासन किसने दिया था, पदम सिंह व शिवराज सिंह ने, ठीक है। इनके नाम लिखना आप लोग, पदम सिंह व शिवराज सिंह। क्या लिखोगे इसमें क्वेश्चन, और ब्रिटिश अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान किसने ब्रिटिश का साथ दिया तथा गढ़वाल की सीमा की रक्षा करने का, विद्रोहियों से गढ़वाल की सीमा की रक्षा करने का आश्वासन दिया, पदम सिंह व शिवराज सिंह। तो इनने कहाँ दिया था, गढ़वाल की सीमा की रक्षा करने का आश्वासन, कब, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान, ठीक है। जबकि कुमाऊं में जो आश्वासन दिया था उसका नाम था धर्मानंद जोशी, ठीक है। इसी प्रकार से पूरा क्वेश्चन लिखना, कुमाऊं में ब्रिटिश वफादार बना रहा धर्मानंद जोशी, धर्मानंद जोशी। फिर इनको जागीरदारी वगैरह दे दी होगी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जब एंड हुई, क्योंकि इन्होंने ब्रिटिश का साथ दिया था। तो पूरा याद रखना है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान गढ़वाल की सीमा की रक्षा करने का आश्वासन किसने दिया था, पदम सिंह और शिवराज सिंह। जबकि कुमाऊं में जो दिया था वो धर्मानंद जोशी जी ने दिया था, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कुमाऊं के कमिश्नर कौन थे, हेनरी रैमजे थे। ये बताने की जरूरत नहीं है, नए बच्चों को नहीं आता होगा तो मुझे तो लगता नहीं कि नहीं आता होगा, सभी को अब ये चीजें आती होंगी क्योंकि आप लोगों ने एटलीस्ट उत्तराखंड हिस्ट्री के जो वीडियोज हैं उसमें ये पढ़ लिया होगा, ठीक है।
अब देखिए इसी के साथ साथ कई प्रकार की पत्रिकाएं यहाँ पर निकली थी, आपको सबको पता होगा। उन पत्रिकाओं का स्पीडली हम लोग रिवीजन करते हैं, तेजी से हम लोग उसको रिवाइज करते हैं। तो बहुत से पत्र पत्रिकाओं का भी यहाँ पर उस टाइम पे क्या हुआ था, ब्रिटिश जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति उसके बाद क्या हुआ था, पब्लिकेशन हुआ था, ठीक है। उसी में एक समय विनोद है जो कब निकला था, जसपुर से अठारह सौ अड़सठ में, ठीक है। तो ये प्रमुख प्रमुख देखना क्या क्या है। एक तो है समय विनोद, समय विनोद ये कब निकला था, अठारह सौ अड़सठ नैनीताल जिले के जसपुर से, उस टाइम नैनीताल में था जसपुर, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा डिबेटिंग क्लब की स्थापना, डिबेटिंग क्लब की स्थापना हुई थी 1870 में, ये आने चाहिए आपको, ठीक है। इसके अलावा अल्मोड़ा अखबार निकला था 1871 में, अल्मोड़ा अखबार का पब्लिकेशन कब हुआ था, 1871 में। इसके साथ साथ ही जो अगला निकला था वो निकला था गढ़वाल यूनियन, कब बना था, 1901 में, और गढ़वाल समाचार 1902 में, ठीक है। गढ़वाल यूनियन की स्थापना अगर पूछता है आपसे, गढ़वाल यूनियन ये हुआ था 1901 में, और गढ़वाल समाचार अगर आपसे पूछेगा तो 1902 में, समाचार 1902। इसके बाद हैप्पी क्लब बना था, आपको सब पता होगा, हैप्पी क्लब की स्थापना कब हुई थी, 1903। सिर्फ ये सन याद रखने हैं, ठीक है। इसके बाद गढ़वाली समाचार निकला था 1905 में, क्या निकला था, गढ़वाली समाचार, ये कब पब्लिश हुआ था, 1905 में हुआ था। ऐसी मैं बीच बीच में रिवीजन कराता रहूंगा आपको, रिवीजन से आपका बहुत ज्यादा क्या हो जाएगी, सहूलियत हो जाएगी, आपको पता चल जाएगा कि आपको क्या आता है क्या नहीं आता, ठीक है। अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना 1912, साथ ही साथ शुद्ध साहित्य की स्थापना 1913, ठीक है। तो क्या लिखोगे, अल्मोड़ा कांग्रेस, यहां लिख देता हूं मैं, देखो अल्मोड़ा कांग्रेस, अल्मोड़ा कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी, 1912 में, ठीक है। अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना 1912 में, साथ ही साथ शुद्ध साहित्य समिति की स्थापना हुई थी 1913 में सत्यदेव परिवारजक के द्वारा, ठीक है। शुद्ध साहित्य समिति लिख लेना, अगला क्या लिखोगे, शुद्ध साहित्य समिति। तो आपको ये पता होना चाहिए कि शुद्ध साहित्य समिति कब बनी थी, शुद्ध साहित्य समिति ये बनी थी 1913 में, और ये किसके द्वारा बनाई गई थी ये पता होना चाहिए, सत्यदेव परिवारजक के द्वारा, ठीक है। ब्रैकेट में लिखो सत्यदेव परिवारजक, परिवारजक के द्वारा, ठीक है। सत्यदेव परिवारजक के द्वारा किसकी स्थापना हुई थी, अपने आप में शुद्ध साहित्य समिति। इसके अलावा होम रूल लीग 1914, अब थोड़ा सा यहाँ पे रुक जाना, ठीक है। अब कई बच्चों को यही कंफ्यूजन है कि होम रूल लीग, ये बहुत लोगों ने मुझसे पहले भी पूछा, मैं आपको फिर तब भी बता चुका हूँ। होम रूल लीग पहले भी किसी ने पूछा था, जब इंडिया में 1916 में बना तो अल्मोड़ा या उत्तराखंड में होम रूल लीग 1914 कहाँ से आ गया, ठीक है। देखिए ये कहीं से नहीं आया बच्चों, ये होम रूल लीग कोई अलग चीज थोड़ा है। होम रूल लीग मतलब स्वशासन, अपना शासन। जिस दिन आप ये कह दो कि हमें अपने शासन ब्रिटिश रूल से हटके खुद का शासन चाहिए, हमें अपना रूल चाहिए, तो उसी दिन वो होम रूल लीग हो गया। अब वो विचार आ गया ना कि हम अपना रूल करेंगे, ब्रिटिश के अंडर नहीं रहेंगे। हालांकि इस होम रूल लीग का अलग अर्थ था। होम रूल लीग मतलब ब्रिटिश के अंदर संवैधानिक संस्थाओं के द्वारा शासन की बात करते थे, ये कोई पूर्ण स्वतंत्रता की बात नहीं करते थे। पूर्ण स्वतंत्रता तो बाद में आया 1929 में पूर्ण स्वराज की मांग, जब लाहौर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू ने अध्यक्षता की थी। अगर आपको पता होगा पूर्ण स्वराज का सबसे पहले संकल्प कब लिया गया था, 1929 लाहौर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुआ था। लेकिन ये जो होम रूल लीग है ये स्वशासन है। अब कोई उस टाइम ऐसा थोड़ा कि 1916 में ही पहली बार ये कॉन्सेप्ट आया, 1914 में उससे पहले ही एक आध बार जो है अपने आप में इस प्रकार के कॉन्सेप्ट सामने आ गए थे एनी बेसेंट, तिलक वगैरह के द्वारा कि अपना होम रूल लीग होना चाहिए। उसका प्रभाव उत्तराखंड में भी पड़ा। इतना कंफ्यूज मत होना, ठीक है। इसके बाद देखिए होम रूल लीग के अलावा कुमाऊं परिषद की स्थापना 1916, शक्ति समाचार 1918, तो ठीक है। अगला लिखो आप लोग कुमाऊं परिषद की स्थापना, ये सब आने चाहिए आपको। कुमाऊं परिषद कब बना था, 1916, ठीक है। शक्ति साप्ताहिक समाचार पत्र, शक्ति साप्ताहिक समाचार कब निकला था, 1918 में, बद्रीदत्त पांडे के द्वारा, ठीक है। ये वीकली निकलता था 1918 में, 18 में। इसके अलावा गढ़वाल होम रूल लीग भी 1918 में बना था, साथ ही साथ गढ़वाल कांग्रेस समिति 1919 में, ठीक है। तो क्या लिखोगे, Garhwal home rule league, Garhwal home rule league ये कब बना था, 1918 में। और गढ़वाल कांग्रेस समिति की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1909 में, ठीक है, 1919 में। गढ़वाल कांग्रेस समिति लिखो, गढ़वाल कांग्रेस समिति ये कब बना था, 1919 में, ठीक है। 1919 में गढ़वाल कांग्रेस समिति बनी थी, ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिए ये जो कंप्लीट है होम रूल लीग, कुमाऊं परिषद, शक्ति समाचार, गढ़वाल होम रूल लीग, समय विनोद, डिबेटिंग क्लब, अल्मोड़ा अखबार, गढ़वाल यूनियन, इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन हमेशा आता ही है, क्योंकि ये रिवीजन है, आपको पता होगा यहाँ से कहीं ना कहीं क्वेश्चन आते हैं। अब इसी प्रकार से जैसे 15 दिन में, 18 दिन में, 16 दिन में आपकी एक रिवीजन क्लास भी आ जाएगी। और मैं कोशिश करूंगा, जितना मैं मतलब समझ पा रहा हूँ, मैं कोशिश करूंगा कि जो होली का टाइम होगा आप लोगों के लिए, ठीक है, यानी क्योंकि होली के दिन 7-8 दिन तो मैं हूँगा नहीं यहाँ पर, मैं अपने मतलब गांव जाऊंगा, घर जाऊंगा, तो उस टाइम पे होली के दौरान हो सकता है कि मैं उत्तराखंड हिस्ट्री कंप्लीट रिवाइज कर दूंगा। आप लोग बता देना कि होली के दौरान 7-8 क्लासेज आपको किस चीज़ की चाहिए, क्योंकि उसमें क्या होगा, बोर्ड के माध्यम से मैं, मैं पढ़ाना संभव नहीं होगा, मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा आपको बैठ के, मेन मेन फैक्टर जो है इंपॉर्टेंट। आप जो भी कहोगे सर होली के टाइम पे ये करा देना, मैं आपको वो करा दूंगा, ठीक है। आप लोग मुझे बस बता देना कमेंट सेक्शन में कि आपको उस टाइम पे पढ़ना क्या है। और बोर्ड शायद हो सकता है कि डिटेल वीडियो उस टाइम पे ना आए या ना समझा पाऊँ, क्योंकि ज्योग्राफी वगैरह हिस्ट्री वगैरह ये तो सब डिटेल वीडियो है और ये समझा के ही संभव है। और अब ऐसा तो नहीं कि ये बोर्ड उखाड़ के यहाँ से बस में या गाड़ी में या ट्रेन में घर लेके जाऊँ, ऐसा तो संभव है नहीं, तो आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए 1886 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक सेकंड अधिवेशन हुआ था, उसमें उत्तराखंड के किस व्यक्ति ने भाग लिया था, जल्दी बताइए। ज्वालादत्त जोशी, सभी को पता होगा। 1800 ये क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। 1886 में जब इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेकंड अधिवेशन हुआ था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सेकंड अधिवेशन में उत्तराखंड के किस व्यक्ति ने भाग लिया, पूरा सुनना। 1886 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सेकंड समिट सेकंड अधिवेशन में उत्तराखंड के किस व्यक्ति ने अगर भाग लिया आता है तो इनका नाम आता है ज्वालादत्त जोशी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ज्वाला दत्त जोशी जी ने, ठीक है। ये पेपर में आता है पेपर कि उत्तराखंड से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन में भाग लेने वाला व्यक्ति कौन था, ज्वालादत्त जोशी। और उन 1890 में कलकत्ता में हरिराम पांडे जी ने भी लिया था, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन यहीं पे लिख लो, 1890 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में उत्तराखंड के किस व्यक्ति ने भाग लिया, यानी 1890 में इंडियन नेशनल कांग्रेस के उत्तराखंड में, उत्तराखंड इंडियन नेशनल कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में उत्तराखंड के किस व्यक्ति ने भाग लिया, तो वो है हरिराम पांडे जी ने, हरिराम पांडे, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, हरिराम पांडे जी ने इसमें भाग लिया। अगला आता है सन 1918 में होम रूल की शाखा देहरादून में स्थापित करने वाला व्यक्ति कौन था, स्वामी विचारानंद सरस्वती। यानी जो होम रूल है यानी स्वशासन है उसकी एक शाखा देहरादून में भी स्थापित की गई थी, उनका नाम है स्वामी विचारानंद, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन आपने लिखना है 1918 में, पूरा लिखना है, ठीक है। 1918 में देहरादून में होम रूल लीग की शाखा स्थापित करने वाला व्यक्ति कौन था, ठीक है, पूरा लिखोगे आप लोग। 1918 में होम रूल लीग की शाखा स्थापित करने वाला व्यक्ति कौन था, ये अपने आप में कौन था, स्वामी विचारानंद जोशी, ठीक है। तो पूरा क्वेश्चन लिखोगे आप लोग, 1918 में होम रूल लीग की शाखा देहरादून में स्थापित करने वाला व्यक्ति कौन था, विचारानंद जोशी है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए। 1918 में देहरादून में होम रूल लीग की शाखा स्थापित करने वाला व्यक्ति कौन है, विचारानंद जोशी। तो इसको लिख लो, ठीक है। देखो 1918 में देहरादून में home rule league, home rule league की शाखा स्थापित करने वाले व्यक्ति थे विचारानंद, ठीक है। क्या है, स्वामी विचारानंद अपने आप में इनका नाम है, यानी इनका नाम है विचारानंद सरस्वती, स्वामी विचारानंद सरस्वती, ये जोशी नहीं है, ठीक है, सरस्वती, स्वामी विचारानंद सरस्वती कर देना, स्वामी विचारानंद सरस्वती करना, जोशी मत करना, ठीक है। इसके बाद जो अगला आता है, किसके परामर्श पर डिबेटिंग क्लब के सदस्यों द्वारा अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किया गया था? विलियम क्यूर, ठीक है। यानी डिबेटिंग क्लब से ही अल्मोड़ा अखबार समाचार पत्र निकला, आप लोग जानते हैं। तो उसमें एक व्यक्ति थे जिनके परामर्श से अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन हुआ, उनका नाम था विलियम क्यूर, ठीक है। तो क्या लिखोगे, किसके परामर्श से, पूरा लिखना, किसके परामर्श से डिबेटिंग क्लब के सदस्यों द्वारा, किसके परामर्श से डिबेटिंग क्लब के सदस्यों द्वारा अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन शुरू हुआ। अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन शुरू हुआ। अल्मोड़ा अखबार कब से निकला अभी बताया था अठारह सौ इकहत्तर। तो इनका नाम था विलियम क्यूर, ठीक है। क्या लिखोगे, विलियम क्यूर क्यूअर के द्वारा, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। विलियम क्यूअर के द्वारा क्या निकला था, अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन हुआ था इनके परामर्श से, यानी इन्होंने क्या दिया था, अपना परामर्श दिया था डिबेटिंग क्लब के सदस्यों को, ठीक है। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट देखिए आपका, वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, वो बार बार मैंने आप लोगों से कहा है कि उससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा। देखिए मैंने आपको एक चीज बताई थी अभी, कुमाऊं परिषद, ये कब बना था कुमाऊं परिषद बताइए, 1916 में। इसके पहले के चार अधिवेशन, दो, तीन और चार, ये आपके चार के चार अधिवेशन आपको पता होना चाहिए। तो ऐसे क्वेश्चन लिखना है आपको, कुमाऊं परिषद के प्रथम चार अधिवेशन, ठीक है, यानी कुमाऊं परिषद के पहले चार अधिवेशन, पहला 1917, 1918, 1919, 1919 में, ठीक है, और 1920, ये पहले चार क्रम से हुए थे, 17, 18, 19, 20 अधिवेशन। ये कहाँ कहाँ हुए थे, एक तो ये पता होना चाहिए, अल्मोड़ा, हल्द्वानी, कोटद्वार और काशीपुर में, ठीक है। तो अल्मोड़ा, हल्द्वानी, कोटद्वार और काशीपुर, पहला 1917 में अल्मोड़ा, 1918 वाला हुआ था हल्द्वानी, 1919 वाला हुआ था कोटद्वार, 1920 वाला हुआ था काशीपुर। कंफ्यूज मत होना, काशीपुर है, पूरा लिख देता हूँ इसको, ऊपर का कोटद्वार को क्या लिखा है। इनकी अध्यक्षता किस किसने की थी, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। जो 1917 वाला है उसकी की थी अपने आप में जयदत्त जोशी ने, पहले अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जयदत्त जोशी। ये बहुत बार पढ़ा चुका हूं तभी कह रहा हूं कि रिवीजन क्लास है। दूसरे की की थी तारादत्त गैरोला ने हल्द्वानी में, तारादत्त गैरोला। तीसरे की थी बद्रीदत्त जोशी ने, मैंने एक बार शायद बद्रीदत्त पांडे बता दिया था, उसको करेक्ट कर लेना, ठीक है। बद्रीदत्त जोशी, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है इस वाले फैक्ट में, ये मैंने पहले कहीं शायद बद्रीदत्त पांडे लिखवा दिया था कोटद्वार वाले की, उसको बद्रीदत्त जोशी करना। और लास्ट में काशीपुर में हुआ था, उसकी की थी हरगोविंद पंत ने, हरगोविंद पंत। यानी आपको कुमाऊं परिषद के चार के चार अधिवेशन कब कब हुए थे ये पता होना चाहिए, इनकी अध्यक्षता किसने की थी ये पता होना चाहिए। हो जाता है यार, बहुत आसान है। जैसे आप लोगों को लग रहा होगा कि यार हम लोगों का रिवीजन नहीं हो रहा या हम लोग रिवाइज नहीं कर पाते, इतना मटेरियल है कैसे होगा, मैं हूं तो सही ना, क्यों टेंशन लेते हो बताओ। छोटी छोटी चीजों के लेके लो रोते रहते हो, बिलखते रहते हो, रिवाइज नहीं हो पा रहा, सर ईयर याद नहीं होते, सर डेट याद नहीं होती। कोई बात नहीं, सब हो जाएगा, वक्त के साथ साथ सब हो जाएगा। बड़े हो गए, मैच्योर हो गए, समझ आएगी। कई बार तो ऐसा समय भी आएगा बिना पढ़े एग्जाम देने चले जाओगे, क्रैक कर जाओगे, क्योंकि पूर्व ज्ञान पे आधारित भी पेपर होते हैं कई बार, और कई बार आपका अनुभव, एक्सपीरियंस ऐसा होता है कि एग्जाम में जहां पे हाथ डालो जिस ऑप्शन में वो सही बैठ जाता है। ये कब होता है, ये अभी नहीं होगा, ये थोड़ा सा आप जब अपने को समय देते हैं, एक डेढ़ साल की मेहनत करते हैं, तब आपके अंदर बहुत ज़्यादा समझ हो जाती है। उसके बाद ना बहुत ज़्यादा पढ़ना नहीं पड़ता एग्जाम क्रैक करने के लिए, उसके बाद सिर्फ रिविजन और पूर्व ज्ञान पर आधारित, और अपनी एग्जाम हॉल में जो अपने आप जो प्रेशर है उसको डील करने की क्षमता जिस दिन आपके अंदर आ गई, समझ जाइएगा उस दिन आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा। ठीक है, इसके कुल सात अधिवेशन हुए थे। कुल कितने हुए थे? सात अधिवेशन, यानी कुमाऊं परिषद के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? सात। ये पूछेगा नहीं आपसे। और इसका कांग्रेस में विलय ये 1926 में हुआ था। तो लिखो कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय, कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय ये हुआ था 1926, ये आता है पेपर में। ठीक है, 1926 में कांग्रेस में विलय हो गया था, फिर कुछ नहीं हुआ। अब देखिए, जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, आप लोगों को पता होगा, गोलीकांड 1919 के आसपास, तो 13 अप्रैल 1919 का दिन था। तो जलियांवाला बाग में जब एक शांत सभा का आयोजन किया गया था रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट, यानी उसके विरोध में। अब रॉलेट एक्ट कब का है? 1929 का। गवर्नर कौन था? चेम्सफोर्ड जी गवर्नर थे, उसको लाया गया था। उसको बिना दलील, बिना वकील, बिना पता नहीं क्या इस टाइप का कुछ कानून कहा जाता है, ठीक है। वो इसीलिए क्योंकि ब्रिटिश ने भारत में बढ़ते हुए राष्ट्रवाद को कंट्रोल करने के लिए, लोगों पर गलत और झूठा मुकदमा चलाने के लिए वो एक्ट लेके आए थे, ताकि राष्ट्रवाद को दबोचा जा सके। तो उसके विरोध में पंजाब के जलियांवाला नामक जगह पे एक शांत प्रदर्शन किया जा रहा था वहां के लोगों के द्वारा, और उनके जो प्रमुख नेता थे, जब उनका गिरफ्तारी की गई थी, सैफुद्दीन किचलू और दूसरे का नाम आप लोग जानते होंगे, उसके विरोध में जलियांवाला में एक प्रदर्शन हो रहा था, शांत सभा का भी आयोजन किया गया था। उसमें उत्तराखंड के एक व्यक्ति ने भाग लिया था, उनका नाम आता है बद्रीदत्त पांडे। तो लिखो, जलियांवाला बाग में आयोजित सभी सभा में भाग लेने वाले उत्तराखंड के व्यक्ति, ठीक है। जलियांवाला बाग में पूरा लिखना है इसको, ठीक है, जलियांवाला बाग में, जलियांवाला बाग में सभा में भाग लेने, जलियांवाला बाग सभा में भाग लेने वाले उत्तराखंड के व्यक्ति, जलियांवाला बाग सभा 1919 में, 1919 में उत्तराखंड से भाग लेने वाले व्यक्ति, उत्तराखंड से भाग लेने वाले व्यक्ति बद्रीदत्त पांडे, बी डी पांडे जी थे, ठीक है। बद्रीदत्त पांडे जी ने इसमें क्या लिया था? भाग लिया था, ये आपको आना चाहिए। इसके अलावा कुली बेगार व वन कानून के खिलाफ प्रस्ताव पारित कब किया था कुमाऊं परिषद ने? 1920 में, यानी 1920 के काशीपुर अधिवेशन में। जो अब यहाँ है ना 1920 का काशीपुर अधिवेशन जो हरगोविंद पंत की अध्यक्षता में होता है, यहीं पर लिख लो आप लोग, कुली बेगार कुली बेगार व वन आंदोलनों के खिलाफ, वन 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 कानून के खिलाफ, वन कानून के खिलाफ प्रस्ताव पारित। ये क्वेश्चन भी बहुत आता है, ठीक है, के खिलाफ प्रस्त के खिलाफ प्रस्ताव पारित। मतलब मुझे ये लगने लग गया ना, देखो आप लोगों ने जैसे पढ़ा होगा, हम लोगों ने इस उत्तराखंड हिस्ट्री पढ़ी है कुछ, अब उत्तराखंड पढ़ने का मन ही नहीं करता है। मतलब मेरा तो खुद बता रहा हूँ ना, मुझे ये पढ़ाने का मन करता है अब, ना मेरा खुद पढ़ने का मन करता है, क्योंकि ये ना वही घिसी पिटी चीजें हैं, मतलब उसी को हमने कमांड बनानी और उससे बाहर अगर क्वेश्चन आता है वो किसी से नहीं बनने वाला है, वो आयोग के आंसर की के बाद ही तय होगा कि इसका आंसर क्या है, क्योंकि वो जो एग्जाम में अब मुझसे कहोगे पेपर सेट कर, मैं पेपर बनाने बैठूंगा, सात आठ क्वेश्चन तो मैं ऐसे दूंगा ना जिसकी पहुंच ही ना हो गई, फालतू का घुमा दूंगा, मतलब अनावश्यक रूप से क्वेश्चन को घुमा दूंगा मैं। तो वही क्वेश्चन सब चीज आप लोगों के साथ भी होना है। जितनी उत्तराखंड पढ़ी है उसको अगर आप पचा सकते हो, उसको अगर आप डाइजेस्ट कर सकते हो, मान के चलो आपको उत्तराखंड दोबारा पढ़ने की फिर कहीं से भी जरूरत नहीं। और अपने पास किताबों का सोर्स मिनिमम रखना, ये नहीं कि उत्तराखंड में जितनी किताबें आ रही मार्केट में सब उठा के घर में बना के बंडल बना दिया और अपना दिमाग का खुद बंडल बन गया, तो इससे कोई फायदा नहीं है। आत्मा इसी जहां में रहे, परमात्मा के पास न जाए, बेहोश होने से बच जाओ, इसीलिए कह रहा हूं घर पे ही उसको पढ़ना है, ठीक है। अगला देखो, गढ़वाल में आधुनिक, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है, दोनों क्वेश्चन आता है इंपॉर्टेंट। गढ़वाल में आधुनिक किसान आंदोलन का जन्मदाता किसको कहा जाता है? गोपाल सिंह राणा जी को। तो लिखो, गढ़वाल में आधुनिक किसान आंदोलन का जन्मदाता, गढ़वाल में आधुनिक किसान आंदोलन का जन्मदाता, पूरा लिखना, गढ़वाल में आधुनिक किसान आंदोलन का जन्मदाता गोपाल सिंह राणा, ठीक है। क्या लिखोगे? गढ़वाल में आधुनिक यानी मॉडर्न किसान आंदोलन, आधुनिक किसान आंदोलन का जन्मदाता किसको कहा जाता है? गोपाल सिंह राणा को, गोपाल सिंह राणा को कहा जाता है आधुनिक किसान आंदोलन का जन्मदाता, ये ध्यान रखना, ठीक है। महात्मा गांधी ने रक्तहीन क्रांति किसको कहा था? कुली बेगार को। तो लिखो, महात्मा गांधी द्वारा, महात्मा गांधी द्वारा रक्तहीन क्रांति से संबोधित किया गया था। रक्तहीन क्रांति, रक्तहीन मतलब जिसमें ब्लड नहीं निकला, ठीक है, ये है कुली आंदोलन, कुली बेगार। महात्मा गांधी द्वारा रक्तहीन क्रांति किसको कहा गया था? कुली बेगार को। और इसी कुली बेगार आंदोलन को जो सहयोग आंदोलन की प्रथम ईंट कहा था स्वामी सत्यदेव ने, ठीक है। तो ये लिखना, किसने कुली बेगार आंदोलन को असहयोग आंदोलन की प्रथम ईंट कहा था? किसने कुली बेगार आंदोलन को, किसने कुली बेगार आंदोलन को असहयोग की प्रथम ईंट माना, की प्रथम ईंट माना, ये था अपने आप में, इनका नाम है क्या? स्वामी सत्यदेव जी ने, ठीक है, स्वामी सत्यदेव जी ने इसको क्या कहा था? असहयोग की प्रथम ईंट माना था। और महात्मा गांधी ने इसको क्या कहा था? रक्तहीन क्रांति कहा था, ठीक है। नायक सुधार अधिनियम कब पारित हुआ था? अगला लिखो, नायक सुधार अधिनियम ये क्या था? 1929 में, ठीक है। अभी क्या था, नायक जाति आपने सुना होगा, भारती चंद के समय में नायक जाति का उत्थान हुआ था, अगर आपको याद होगा उत्तराखंड इतिहास। उसमें क्या हुआ था, भारती चंद जब डोटी राज, राज शासकों से लड़ने के लिए गए थे, लगभग बहुत लंबे समय तक संघर्ष किया, तो यहाँ कुमाऊं में जो चंद शासक थे वो बहुत लंबे समय तक डोटी संघर्ष में व्यस्त रहे थे। तो उस व्यस्तता के कारण यहाँ आ नहीं पाए, वहीं की स्थानीय महिलाओं से उनने संबंध स्थापित किए और उनके संबंध स्थापित करने के बाद जिस जाति का उत्पन्न हुआ या जो जाति निकल के आई उसी को नायक जाति कहा जाता है। और इनका जो सामाजिक रूप से इनका मतलब इनके समाज में जो कुप्रथा थी वो देह व्यापार की थी। ऐसा बताया जाता है कि इनके समाज में एक देह व्यापार की प्रथा चलती थी, अपना पेट मतलब पालने के लिए, एक हिसाब से कह सकते हो पैसा कमाने के लिए, अर्जन के लिए, ठीक है। तो उस देह व्यापार को ही खत्म करने के लिए नायक सुधार अधिनियम लाया गया था 1929 में। और इस नायक सुधार अधिनियम को लाने के पीछे एक समिति थी, इसका नाम था स्टाइफल समिति, जो कि 1924 में बनी थी, उसकी सिफारिश पे बना था, ठीक है। तो लिखो स्टाइफल समिति 1924 की सिफारिश पर, 1924 की सिफारिश पर, ठीक है। यानी जो स्टाइफल समिति थी, इसी समिति की सिफारिश पर नायक सुधार अधिनियम लाया गया था, पारित किया गया था, ये आपको आना चाहिए, ठीक है। इसमें 18 वर्ष से कम उम्र की जो बालिकाएं या कन्याएं होंगी उनको देह व्यापार पे बैन कर दिया गया। अगला, सन 1923 में स्वराज दल के चुनाव पे स्वराज दल की ओर से नैनीताल, अल्मोड़ा और गढ़वाल सीट पे विजय प्राप्त करने वाले तीन व्यक्ति कौन कौन थे, ठीक है। तो लिखो सन 1923 में हुए चुनाव में, सन 1923 में हुए चुनाव में नैनीताल, अल्मोड़ा व गढ़वाल की सीट पर विजयी कौन रहे थे? नैनीताल से रहे थे गोविंद बल्लभ पंत, गोविंद बल्लभ पंत। गढ़वाल अल्मोड़ा से रहे थे हरगोविंद पांडे, ठीक है, हरगोविंद पांडे, एचपी लिख दिया मैंने। और गढ़वाल से रहे थे मुकंदी लाल। यानी आपने क्या लिखना है, सन 1923 के चुनाव में नैनीताल, अल्मोड़ा और गढ़वाल से विजयी कौन रहे थे? नैनीताल से गोविंद बल्लभ पंत, अल्मोड़ा से हरगोविंद पांडे और गढ़वाल से मुकंदी लाल, ठीक है, ये आना चाहिए। और संयुक्त प्रांत की काउंसिल में साइमन कमीशन के विरोध का प्रस्ताव पारित करने वाला कौन था? मुकंदी लाल ही था, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, संयुक्त प्रांत की काउंसिल में, संयुक्त प्रांत की काउंसिल में साइमन कमीशन, ये कब आया था भारत? 1928 में, याद होगा। साइमन कमीशन के विरोध का प्रस्ताव पारित करने वाला, के विरोध का प्रस्ताव पारित करने वाला कौन था? मुकंदी लाल। तो पूरा लिखना, सन 1900 मतलब संयुक्त प्रांत की काउंसिल में साइमन कमीशन के विरोध का प्रस्ताव पारित करने वाला व्यक्ति कौन था? मुकंदी लाल। संयुक्त प्रांत की परिषद में साइमन कमीशन का के विरोध का प्रस्ताव पारित करने वाला व्यक्ति कौन था? मुकंदी लाल था, ठीक है। और अंतिम क्वेश्चन है, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस जो हुआ था, जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग उठाई गई थी, उसमें उत्तराखंड के किन लोगों ने भाग लिया था, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन लिखना है आपको, उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग उठाई गई, जिसकी अध्यक्षता जे एल नेहरू ने की थी, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में। ये तो जीएस का क्वेश्चन है, लाहौर अधिवेशन हुआ था, इसके अध्यक्ष कौन थे? ये जीएस का क्वेश्चन है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू। और ये क्यों चर्चित है उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन? पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ था इसमें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ था। और इसमें जो उत्तराखंड के व्यक्ति थे जिसने भाग लिया था, जगमोहन सिंह नेगी, प्रताप सिंह नेगी, रामप्रसाद नौटियाल और पा-, पारम मिश्र, ठीक है। इसमें कौन कौन से थी? जगमोहन सिंह नेगी, जे एस नेगी, प्रताप सिंह नेगी, राम प्रसाद नौटियाल जी, एन आर पी एन लिख दिया मैंने, ठीक है, यानी राम प्रसाद नौटियाल और पारम मिश्र, क्या थे? पारम मिश्र। इन चार लोगों ने मुख्यतः इसमें क्या लिया था, भाग लिया हुआ था, ठीक है। तो ये आपका रिवीजन का क्लास थी। इसी प्रकार से बीच-बीच में उत्तराखंड की आपकी रिवीजन क्लास आएगी, ताकि आपको लिखना ना पड़े और आपका रिवाइज जो हो जाए आसानी से हो जाए, ठीक है। होपफुली ये रिवीजन की क्लास के क्वेश्चन मैक्सिमम क्या 99% आपको आते होंगे, नहीं भी आते होंगे आपने इसको नोट कर लिया होगा। फिर मिलते हैं आप लोगों के साथ अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिए, thank you.